आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार Future Online Classes Sonpur में। और सबसे पहले आप सभी लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएं छठ पूजा की, क्योंकि छठ पूजा का जो है आज दूसरा दिन है और आप सभी लोगों के घर में खुशियाँ बरसते रहे, आप सभी लोगों के ऊपर जो है भगवान की कृपा बने रहे। और जैसे कि मैं बताना चाहूँगा, पिछले कई दिनों से जो है मैं काफ़ी परेशान चल रहा हूँ, क्योंकि आप सभी लोगों के कॉल मैसेज और ऐसे भी थोड़ी लाइफ में प्रॉब्लम हर व्यक्ति की होती है। और अभी मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप सभी लोगों का जो है आज फर्स्ट लिस्ट का जो है अंतिम दिन है, यानी कहने का मतलब मेरा यह है कि आप सभी लोगों का जो एडमिशन प्रक्रिया हो रही है उसका आज आपका जो है अंतिम दिन है। वो किस चीज़ का? तो वो आपका जो है बिहार डीएलएड का, यानी कि बिहार डीएलएड का जो सेशन वाले बच्चे हैं जिनका सेशन आपका 2023 से 25 है, उनके लिए जो है ये क्या है कि आप सभी लोगों का जो है आज आपका 18 नवंबर है और आज आपका जो है फर्स्ट लिस्ट का आपका एडमिशन का क्या है, आपका एडमिशन का जो है फर्स्ट लिस्ट का आपका अंतिम दिन है। तो कहने का मतलब है कि वैसे बच्चे जो एडमिशन नहीं करा पाए हैं तो आप सभी लोग जो है एडमिशन करवा लीजिए। और सारे सवालों के जवाब मैं अभी देने वाला हूं, क्योंकि आप सभी लोगों का कॉल मैसेज आ रहे हैं ना, तो उससे दिक्कत हो रही है। तो मैंने सोचा है कि आप सभी लोगों के जितने भी इंपॉर्टेंट सवाल है वो सारे सवालों को हम दे सके, क्योंकि ऑलरेडी मेरी तबीयत ठीक नहीं चल रही है, इसलिए सारे क्लासेस बंद है। अब आपके सारे क्लासेस जितने भी बच्चे फर्स्ट सेकेंड ईयर वाले हैं, सीटेट वाले हैं, उनके क्लासेस जो है आपके छठ पूजा बाद स्टार्ट हो जाएगी। तो मैं आपके सारे सवालों का जवाब लेने वाला हूं, जो क्या आपका सवाल है। सबसे पहले सवाल है कि क्या डेट बढ़ेगा, ये पहला सवाल है। डेट बढ़ेगा कि नहीं, तो इसके ऊपर मैं बताना चाहूंगा, अभी कोई जवाब नहीं है इसका। डेट बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा इसके ऊपर कोई अभी जवाब नहीं है। अब जिन बच्चों का ये प्रॉब्लम था कि सर मेरा काउंसलिंग छूट गया, डेट बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा, या एडमिशन का डेट, या काउंसलिंग का मान लीजिए, दूसरा आपका कि एडमिशन डेट बढ़ेगा क्या, या आपका काउंसलिंग का था कि जिन बच्चों का काउंसलिंग छूट गया है और जो आपका एडमिशन है, जो आपका जो है एडमिशन वाला डेट है, क्या वो बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा। मैं आपको बताना चाहूंगा कि इसका भी ऊपर जो है कोई भी अभी नोटिफिकेशन नहीं आया है, तो ये भी आपका समाप्त हो गया। अब सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल यह है कि सर मेरा कॉलेज जो है प्राइवेट है, मेरा कॉलेज जो है प्राइवेट है और वह तीन हजार रुपये जो है लेकर नहीं मान रहा है स्लाइड अप के लिए, तो क्या करें। मैंने आप सभी लोगों के लिए प्रयास किया जितना हो सके, बोर्ड ने भी नोटिस निकाला। जब वो बोर्ड के नोटिस को नहीं मान रहे हैं तो क्या कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से अगर वो तीन हज़ार रुपये या अगर आपको एक हज़ार एक्स्ट्रा लेते हैं फॉर्म का, तो चार हज़ार रुपये अगर लेते हैं और कर देते हैं तो करवा लीजिएगा, लेकिन स्लाइड अप वही बच्चे कीजिएगा, स्लाइड अप वही बच्चे कीजिएगा जिनका जो है एक नंबर से लेकर दो नंबर या तीन चार नंबर जो है कम होगा। इतना अगर कम है तो कर सकते हैं, क्योंकि इतना जो है नंबर कम जाने की उम्मीद है आपका सेकंड लिस्ट में, आपका जो है सेकंड लिस्ट में, ये वाला क्लियर है। बाकी एक और सवाल आपका यह है कि स्लाइड अप कैसे पता चलेगा कि मेरा हुआ कि नहीं हुआ, स्लाइड अप जो है कैसे पता चलेगा कि मेरा हुआ कि नहीं हुआ, तो इसके लिए आपको जो है लॉगिन करना है। इसके लिए आपको लॉगिन करना है। जब लॉगिन कीजिएगा तो आपका पेज में इस तरह का ओपन होगा और नीचे आपको जो है यहाँ पर प्रिंट का ऑप्शन दिखेगा, एक आपका अलॉटमेंट दिखेगा, यहाँ पर प्रिंट दिखेगा और यहाँ पर आपको स्लाइड अप दिखेगा। अगर यह स्लाइड अप वाले बटन पर अगर यहाँ पर केवल स्लाइड अप लिखा हुआ है और इस तरह का है और यहाँ पर ब्लू कलर है, यहाँ पर आपका ब्लू कलर है, तो कहने का मतलब है कि आपका स्लाइड अप नहीं हुआ है। समझिएगा मेरी बात को। और यहीं पर अगर जो स्लाइड अप लिखा हुआ है, अगर यहाँ पर आपका slide up S L I D slide up जो है यहाँ पर आपको सिलेक्टेड लिख रहा है, इस तरह का होगा, सिलेक्टेड लिखेगा और इस तरह बॉक्स में होगा और इस पर जो है कोई कलर नहीं होगा, व्हाइट कलर होगा, इस पर जो है व्हाइट कलर होगा और ये लिखा होगा, तो समझ लीजिए कि आपका जो स्लाइड अप है वो सक्सेस हो चुका है। तो यह जो है आपका स्लाइड अप चेक करने की प्रक्रिया है। तो अब मैं बताना चाहूंगा कि जो बच्चे अभी तक स्लाइड अप किए हैं ना, उन बच्चों से कि आप लोग एक बार लॉग इन करके देख लीजिए कि आपका स्लाइड अप हुआ है कि नहीं हुआ है, नहीं तो फिर बाद में दिक्कत होगी, क्योंकि आज आपका अंतिम दिन है, आज के बाद डेट बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा कोई नहीं, कोई जानकारी नहीं है, समझ गए। अब यहाँ पर बहुत सारे बच्चों के कि सर मेरे पास सीएलसी नहीं है या मेरे पास जो है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट में डॉक्यूमेंट में जो है दिक्कत है जिसकी वजह से मुझे घुरा दिया जा रहा है। तो आप सभी लोगों से मैं कहना चाहूंगा कि जो भी आपको कॉलेज मिला है ना, उस कॉलेज में एक बार जो है आज आपका जो है अंतिम दिन है, तो एक बार जो है उनसे जो है निवेदन कीजिए, उनसे जो है निवेदन कीजिए कि सर मेरा ले लीजिए, मैं आपको एक सप्ताह के अंदर में दे दूंगा, टाइम दे दीजिए, मेरा एडमिशन ले लीजिए, इस तरह की बातें जो है आप कहिए, क्योंकि दूसरा कोई उपाय नहीं है। अब एक और बातें हैं, बहुत सारे बच्चों की जो है कास्ट गलती है, ने, नेम गलती है, डीओबी गलती है, फादर्स नेम गलती है, जो आया है वो मैं आपको बता दूं। फिर आपका जो है स्ट्रीम, स्ट्रीम कहने का मतलब है कि ट्वेल्थ में साइंस था, आपने आर्ट्स कर दिया, उर्दू कर दिया, तो ये जितने भी बच्चों का गलती है, इन बच्चों का जो है एडमिशन में दिक्कत आई है और नहीं लिया गया है, बोला गया है बोर्ड ऑफिस जाइए, तो उनसे जितने भी ये बच्चे हैं जिनको गलती की वजह से नहीं लिया जाए ना, उनको बोलिए, मतलब उन सभी लोगों को मैं बोलना चाहूंगा कॉलेज वाले से बात कीजिए और बोलिए कि सर आज अंतिम दिन है, कर दीजिए, मैं आप सुधार करवा लूंगा बोर्ड ऑफिस में। और मैं क्या बोल सकता हूँ इसके ऊपर, कुछ नहीं कहा जा सकता। अब कॉलेज के हाथ में है निर्णय, वही लेगी, करना है कि नहीं करना है। तो ये सभी तरीका है, ये सभी क्वेश्चन जो थे आपके मन में डाउट थे। सबसे ज़्यादा स्लाइड अप वाले हैं, स्लाइड अप लॉगिन कीजिए, यहाँ पर चेक कर लीजिए, अगर आपका स्लाइड अप है ब्लू कलर है तो नहीं हुआ है, अगर आपको स्लाइड अप सिलेक्टेड लिख रहा है तो हो गया है। और जिन बच्चों को करना है वही बच्चे करेंगे, जिनको एडमिशन लेना है वो चुपचाप अपना सोए रहेंगे। अब एक और सवाल एक इंपॉर्टेंट आ रहा है कि एडमिशन हो गया, एडमिशन मेरा हो गया, यह कैसे पता चलेगा? तो यह जो आपका एडमिशन हुआ कि नहीं हुआ यह पता जो होगा आपको आज के बाद, यानी कि 18 नवंबर के बाद जो है आपको 2 से 3 दिन बाद जो है आपको पता चल जाएगा। यानी कि सेकंड लिस्ट, जब आपका सेकंड लिस्ट आएगा ना 26 तारीख को, 26 तारीख से पहले ही जो है आपको पता चल जाएगा कि जिन बच्चों का एडमिशन हुआ कि नहीं हुआ। क्लियर है? और सवाल भी आ रहे हैं कि एडिट का ऑप्शन कब आएगा, तो मैंने आपको बता दूं एडिट का ऑप्शन आपका जो है कब आएगा ये भी बात जान लीजिए। एडिट का ऑप्शन जो है आपका शायद 21 22 बाईस या तेईस को आएगा, बाईस और तेईस को आएगा, बाईस और दो आए आपका तेईस नवंबर को आएगा। और इसमें केवल एडिट जो है वही बच्चे कर सकते हैं जिन बच्चों का फर्स्ट लिस्ट में, फर्स्ट लिस्ट में नाम जो है नहीं आया है। क्लियर है, जिनको फर्स्ट लिस्ट में कोई नाम नहीं आया तो वैसे बच्चे जो है इसको एडिट कर सकते हैं। तो यहाँ तक क्लियर है ना। और सेकंड लिस्ट कब आएगी ये भी बता देते हैं। तो सेकंड लिस्ट आपका जो आएगा वो आपका जो है छब्बीस नवंबर को आएगा, छब्बीस नवंबर को आएगा। क्लियर है। और इसकी एडमिशन डेट, इसकी एडमिशन डेट मैं आपको बता दूं, इसकी एडमिशन डेट जो है आपका सत्ताईस, सत्ताईस से लेकर आपका जो है अट्ठाईस, यानी कि दो दिन आपको दो, केवल दो दिन मिलेगा। और आपका थर्ड लिस्ट जो होगा, थर्ड लिस्ट आपका जो है एक दिसंबर को आएगा। इसमें किसी को एडिट करने का दिन नहीं बताया गया है। स्पॉट राउंड होगा कि नहीं होगा ये भी आपका सवाल है। स्पॉट राउंड आपको जो है, स्पॉट राउंड जो आपका एडमिशन होता है इसके लिए आपको जो है पांच दिसंबर, पांच दिसंबर के बाद जो है आपका पता चलेगा कि ये स्पॉट राउंड होगा या नहीं होगा, होगा या नहीं होगा। इसके लिए जो है आपको पांच तारीख के बाद पता चलेगा। मुझे लगता है कि आप सभी लोग जो है मेरी बातों से सहमत होंगे, जो मैंने आपको चीजें बताई है उससे क्लियर हो गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और जो भी आपके सवाल है ना कमेंट कर दीजिए, कॉल ज़्यादा मत कीजिए, कॉल करने से दिक्कत हो रही है मुझे, प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है। ओके, धन्यवाद।